आज के इस वीडियो में हम Bluetooth configuration के बारे में सीखने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं Bluetooth की configuration तो Bluetooth की configuration करने के लिए हमारे को चलना होगा end devices पर end devices की चलने के बाद हम चलेंगे home appliances पर और उसके बाद यहां से ले लेंगे एक speaker और speaker लेने के बाद हम यहां से ले लेंगे एक और device को जिसका नाम है यहां पर यह वाली कुछ इस टाइप से portable music player उसको हम यहां पर ले लेते हैं लेने के बाद अब हम करते हैं Bluetooth की configuration तो यहां पर आपको Bluetooth speaker पर क्लिक करना है speaker पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर configuration के पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको wireless पर क्लिक करना है क्योंकि इसमें wireless by default on रहता है तो उसको आपको यहां से ओप कर लेना है तो मैं यहां से इसको wireless को ओप कर रहा हूं और Bluetooth को ऐसे कर लेना है इसके बाद आपको अपने पोर्टेबल मुजिक इन आर पर आना है तो इसको कुर करने के बाद आपको यहाँ पर पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख रहे होंगे की जो मेरा Bluetooth portable speaker है उसका address आ चुका है तो यहाँ पर आपको click करके इसको pair कर देना है जैसे यहाँ pair करोगे आप देखोगे कि यह Bluetooth speaker इससे connect हो गया है और यहाँ पर भी एक देखोगे कि एक निली color की line आ चुकी है Bluetooth connect होने की तो हम देखते हैं कि Bluetooth connect हुआ है कि नहीं हुआ है तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आपका जो portable music player है उसको आपको alt करके right click करना है तो आप यह आवाद सुन रहे होंगा भी तो यह आवाज होती है Bluetooth speaker की मैं यहाँ पर इसको close करता है तो इस परकार की voice आने शुरू हो जाती है मेरे को कैसे पता लगा कि old plus left click ही करना है तो यहाँ पर आपको portable music player पर click करना है click करने के बाद आपको यहाँ पर specification पर जाना है यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि old plus left click लिका हुआ है old plus click लिका हुआ है left click आप चाहो तो कर सकते हो मैं यहां पर left click किया था world plus click करना है तो यहां से आपका वो portable music player है वो own हो जाएगा तो इस परकार हम करते हैं Bluetooth की configuration वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like कीजिए और चैनल पढ़ना है तो चैनल को subscribe कर लिजिए मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ में